नमस्कार बहुत स्वागत आप सभी का आप देख रहे हैं न्यूज 18 प्राइम और आपके साथ मैं हूँ मम्ता थिवारी और मैं हूँ आपके साथ प्रियंकार है बुलेटिन के शिरुआत मौस्को से मिल रहे खबर के साथ करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी रूस क में ग्राइंड वैलकम हुआ है खुदरूस के डिप्टी पीम डेनिस उन्हें रेने के लिए एरपोर्ट पहुंच हुए अपनी कार में बिठा कर खोटल तर लेगे असामतोर पर बहुत कम होता है चीन के राष्टपती शी जिन पिंग जब मौस्को पहुचे थे तब उनका भी इसी तरह से स्वागत नहीं किया गया जिस तरीके से प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी का हुआ है पीम भारतिये लोगों से मुलाखाद भी कर रहे हैं और लोग पीम का भव्यस वागत कर रहे हैं जो आपको तस्वीरों में भी नजरा रहा हुगा भारतिये परंपरा से पियम का स्वागत किया ज़ा रहा है पियम मोधी दो दिन के दौरे पर रूस पहुंच वे हैं और आज रात में रूस के राश्ट्रपती पुतन पियम मोधी के साथ डिनर करेंगे तो दोने नताओं के बीच प्राविट मीटिंग भी होगी भारत और रूस के बीच रिश्टा नए आयाम गड़ने जा रहा है पियम मोधी और रूस के राश्ट्रपती की ये मुलाकात भविश्य की संभावनाओं के दर्वासे तो खोलते ही हैं साथ ये मुलाकात कूटनितिक राचनितिक और आर्थिक मोर्चों पर भी बेहत एहम साबित होने जा रहे हैं देखिए रिपोर्ट एक एदिहासिक घड़ी एक एदिहासिक मुलाकात एक एदिहासिक यात्रा एक एदिहासिक सफर भारत और रूस की दोस्ती का भूत, भविश और पर्तमा किसी से नहीं छिपा सोव्यक संग से लेकर मौजूदा रूस तक दोनों देशों के बीच रिष्टे अभूत पुरो रहे हैं और यही वज़े है कि ग्लोबल पॉलिटेक्स का कांटार रूस की दरब शिफ्ट हो गया है रूस के राश्रपदी पोतन और पीम मूदी के बीच बाइसवी सालाना शिखर बैठक के कई डाइमेंशन है और हर दाइमेंशन का अपना महत्व है यही वज़े है कि विदेश मंत्री एस जैशंकर भी इस मुलाकात को नए युक की शुरुवात मान रहे है आकड़ों से समझते हैं कि भारत और रूस के बीच इस मुलाकात के मायने क्या होने वाले है रूस भारत का चौथा सबसे बड़ा व्यापारिक साजिदार है दोनों देशों के बीच दो हजार पच्चेस तक वी पक्षिय व्यापार तीस अरब अमेरिकी डॉलर का रखा गया था लेकिन वानेज्य विभाग से आया डेटा बताता है कि फाइनेंशियल एर दो हजार तेईस चौबिस में द्वी पक्षिय व्यापार 65.07.08 डॉलर पहुँच गया और इस तालमेल की निव पड़ी थी शीत युद्ध के वक्षिय जब सोवियत संग ने महाशक्ती के रूप में और भारत ने विकाश शील देशों के अंग के रूप में आपसी सहयोग किया था जिसका असर दोनों देशों के मौजूदा सहयोग को लेकर देखा जा सकता है भारत रूस को उसकी जरूरतों का सामान निर्यात करता रहा है जिसमें दवाएं और्गैनिक केमिकल, इलेक्ट्रिक मशीनरी, मेकानिकल अप्लैंसेज, लोहा और स्टील शामिल है जबकि रूस क दोनों देशों के बीच रक्षा संबंध भी बेहत खास रहे हैं इसे समझने के लिए कुछ आँखणों पर घौर करना जरूरी है मौझूदा वक्त में रूस भारत के कुल हतियार आयात में लगभग 47 फीजदी की हिस्सेदारी रखता है भारत की थल सेना में T-72 और T-90 जैसे रूसी टैंक शामिल है जबकि MiG-21, Su-30, MiG-29 जैसे लड़ा को विमान भी इस साज्यदारी का हिस्सा है ब्रम्होस मिसाइल को भारत और रूस ने सन्युक्त रूप से विक्सित किया है भारत की आधी से ज़ादा पारंपरिक सबमरीन सोवियत डिजाइन की है सारे छेत्रों में भारत और रस्या के बीचे में बहूत घनिष्ट संबंद है और संबंध बर रहे हैं अब हम सिर्फ रस्या से डिफेंस आइटम्स खड़िते नहीं हैं बलकि को प्रोडक्शन भी कर रहे हैं देश मिलके भारत में बहुत सारे डिफेंस आइटम को उत्पादन कर रहे हैं तो उसके संभावना है जिसके बारे में बातचीट करेंगे चीन से तना तनी के बावजूद भारत ने रूस के साथ रिष्टों का जो संतुलन बनाया है उसे भारत की कूटनीतिक ताकत ही कहा जा सकता है यूएन में आतंकवाद के मुद्दे पर रूस भारत के साथ खड़ा रहा है जब यूक्रेन के खिलाफ रूस ने जंग का एलान किया तो भारत में रूस के खिलाफ अमेरिका के रवाईय की अंदेखी की और तटस्त रहकर रूस का साथ दिया ये भी एक वज़ा है कि मूदी और पुतिन केस नई मुलाकात का असर अमेरिका में भी हो रहा है पियम मूदी की यात्रा पर पश्यमी देश बहुत ही बारीकी और इर्शा से नजर बनाये हुए है उनके निगरानी का मतलब है कि वो इसे महत्व देते हैं और वो घलत नहीं है इसमें बहुत महत्व देने वाली बात है इतना ही नहीं भारत और रूस का संस्कृतिक जुडाओं भी किसी से छिपा नहीं है सोव्यत संग के जमाने से ही दोनों देश एक दूसरे की संस्कृतिक भावनाओं का आधर करते आए हैं यही वजह है कि पियम मूदी के लिए रूस पलक पावने बिचाए है गुजराइटी डीसर्स बगेर हैं इंट्रडूस किये लॉट्स अप्थिंग इवन दा मेनू देट इस मेड़ स्पेशली उसमें भी कई नया आइटेम्स हम लोग इंट्रडूस किये गुजराइट से जाहिर है दोस्ती का ये नया दोर एक नया अध्याय लिखने जा रहा है